नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विश्वविद्यालय और कॉलेज विद्यार्थियों की परीक्षाओं व प्रमोशन को लेकर जो अपडेट आ रही है उसके बारे में पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही व सटीक न्यूज़। ये आप दोस्तों साफ साफ देख सकते हैं, परीक्षाओं के स्वरूप पर संशय बरकरार, निर्देश का है इंतजार। स्नातकोत्तर और स्नातक में प्रथम वर्ष की परीक्षा नहीं देने वाले छात्रों को देनी होगी द्वितीय वर्ष की परीक्षा। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं न्यूज़ की ऑथेंटिसिटी प्रूफ। ये दोस्तों आप देख सकते हैं पेज नंबर सात, तीन जून 2021 बृहस्पतिवार आज का दोस्तों अमर उजाला का न्यूज़पेपर मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हैं जो मैं आपको न्यूज़ बता रहा हूँ वो प्रकाशित हुई हुई है। चलिए अब देख लेते हैं पूरी न्यूज़। ये आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर, और ये जो न्यूज़ है वो उत्तर प्रदेश के सभी विश्वविद्यालय और कॉलेज विद्यार्थियों के लिए है, केवल जो दोस्तों वाराणसी है वहाँ के विद्यार्थियों के लिए नहीं है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं एक और बड़ी अपडेट दोस्तों मैं देना चाहूँगा शासन आदेश को लेकर के कि शासन आदेश आपका कब जारी होगा, कब मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री जी की बैठक होगी, पहले देख लेते हैं पूरी न्यूज़। ये आप देख सकते हैं कोरोना संक्रमण को देखते हुए शासन ने अंतिम वर्ष के छात्रों की परीक्षाएं कराने का निर्देश दिया है। शासन की ओर से गठित समिति ने परीक्षाओं के स्वरूप पर जहां बहुविकल्पीय प्रश्न पत्र की बात कही है, वहीं शैक्षिक महासंघ ने प्रश्न पत्रों की समय सीमा और प्रश्नों की संख्या घटाकर परीक्षा कराने का सुझाव दिया है। जहां प्रथम वर्ष की परीक्षाएं नहीं हुई है उनके द्वितीय वर्ष की भी परीक्षाएं कराकर तृतीय वर्ष में है वो प्रवेश दिया जाएगा। यह आप दोस्तों देख सकते हैं काशी विद्यापीठ और संपूर्णानंद में टेढ़ी और साबित खीर साबित हो सकती है जो बहुविकल्पीय परीक्षाएं करवानी है वो आप देख सकते हैं। संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय में प्राच्य विद्या का पाठ्यक्रम होने के कारण बहुविकल्पीय आधार पर परीक्षा कराने में कई परेशानियां हैं। काशी विद्यापीठ के कुल सचिव डॉक्टर एस एल मौर्य का कहना है कि विश्वविद्यालय में जो परीक्षा की तैयारियां हैं वो पहले ही हो चुकी थी। अब शासन की ओर से जो भी निर्देश होगा उसके अनुसार ही वो निर्णय लिया जाएगा। यह आप देख सकते हैं तेरह अगस्त तक परीक्षा कराने का सुझाव शासन को भेजे गए सुझाव में सेमेस्टर पद्धति और वार्षिक परीक्षाओं के संदर्भ में अलग अलग दिशा निर्देश दिए गए हैं। सभी परीक्षाओं को तेरह अगस्त तक कराने के निर्देश हैं। इसके अलावा परीक्षा प्रणाली के सरलीकरण करते हुए एक विषय के सभी प्रश्न पत्रों को सम्मिलित करते हुए एक ही प्रश्न पत्र तैयार किया जाए तथा बहुविकल्पीय प्रश्नों को ओएमआर आधारित परीक्षा प्रणाली है वो अपनाई जाए। आप आगे देख सकते हैं प्रथम सेमेस्टर के आधार पर ही मिलने वाले हैं अंक। ऐसे विश्वविद्यालय जहां स्नातक अथवा स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों के प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाएं हो चुकी है तथा द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षाएं संपन्न नहीं हुई है, वहां उनके प्रथम सेमेस्टर के अंकों के आधार पर उनके द्वितीय सेमेस्टर के परिणाम तथा अंक निर्धारित होंगे। तृतीय सेमेस्टर की परीक्षाओं के अंकों के आधार पर चतुर्थ सेमेस्टर के परिणाम तथा अंक निर्धारित होंगे। कहने का मतलब जो यूनिवर्सिटी विद्यार्थी प्रमोट होने वाले हैं वो परफॉर्मेंस के आधार पर, प्रीवियस ईयर के मार्क्स के आधार पर है वो प्रमोट होंगे। और अब यदि मैं आपको बात करूं कि माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की जो उप मुख्यमंत्री और उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा जी है, उनके साथ आज बैठक होने की पूरी संभावना है। उसमें बारहवीं बोर्ड परीक्षाओं के साथ साथ में यूजी और पीजी की परीक्षाओं को लेकर के भी निर्णय होना है। उसको लेकर के कोई भी और अपडेट आती है तो सबसे पहले आपको हमारे अपने चैनल Garima Bothara के माध्यम से दे दी जाएगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा लें। धन्यवाद।